नमस्ते, आपके साथ मैं हूं जयप्रकाश शर्मा और कौन बनेगा आपका MLA का सफर अब आप पहुंचा Amroha जिले के नौगांव विधानसभा में। लेकिन अगर हम नौगांव विधानसभा की बात करें तो इसका सियासी समीकरण काफी जबरदस्त रहा है, क्योंकि आपको बता दें 2017 में यहां बीजेपी का कमल खिला, क्योंकि चेतन चौहान यहां से विधायक बने, लेकिन उनके निधन के बाद यहां से उपचुनाव हुआ और उनकी पत्नी संगीता चौहान विधायक बनी। लेकिन इस बार क्या इस सीट पर नौगांव विधानसभा पर कमल खिलेगा या जनता बदलाव के मूड में है? यहां के मुद्दे क्या हैं, यहां की समस्याएं क्या हैं, तमाम मसलों पर बात करेंगे। लेकिन आपको बता दें कौन बनेगा आपका MLA का सफर, हमने आज ग्रामीण क्षेत्र को चुना है क्योंकि गांव के वोटरों का भी तो मिजाज जानना है। तो देखिए तमाम खाट पर लोग बैठे हुए हैं और गांव के लोग हैं। उधर आपको बता दें कि महिलाएं भी काफी तादाद में हैं, उनसे भी जानूंगा कि कमल खिलाएंगी या फिर वो बदलाव के मूड में है। लेकिन सबसे पहले मैं अपने मेहमानों का जल्दी से परिचय करा दूं, क्योंकि बीजेपी की तरफ से यहां से उम्मीदवार हैं देवेंद्र नागपाल। देवेंद्र नागपाल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और देवेंद्र नागपाल की बात करूं तो वो सांसद भी रह चुके हैं और अब बीजेपी के उम्मीदवार हैं, वो हमारे साथ रहेंगे इस चर्चा में। लेकिन आपको बता दें समाजवादी पार्टी की तरफ से यहां कमाल अख्तर को बनाया गया उम्मीदवार, उनके तरफ से हैं फजूल हक हैं, जो फजूल हक हैं समाजवादी पार्टी के नेता हैं। और दूसरे हमारे पास तीसरे उम्मीदवार हैं शिव कुमार, जो जिला अध्यक्ष हैं और आपको बता दें कि यह आजाद समाज पार्टी से हैं। लेकिन आप सभी से मेरी एक अपील है, और वही अपील कि जब भी आपके इलाके में वोट डाले जाएं तो वोट जरूर डालिएगा, क्योंकि वोट देना आपका हक है, एक एक वोट जरूरी है। इसलिए मेरी बार बार आपसे अपील है क्योंकि वोट जरूर डालिएगा, क्योंकि चुनाव है और चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है, उम्मीदवारों का आने का सिलसिला शुरू हो चुका है। देखिए आपके मन में कोई भी हो, लेकिन वोट जरूर डालिएगा। चलिए चर्चा की शुरुआत सबसे पहले मैं देवेंद्र नागपाल जी से करता हूं। देवेंद्र साहब, 2017 में यहां पर बीजेपी का कमल खिला, अब जिम्मेदारी कमल खिलाने की आप पर है, क्या खिला पाएंगे?
देखिए, मैं पूर्ण विश्वास के साथ कह सकता हूं
जी
कि Naugawan Sadat 40 के अंदर कमल खिलेगा, लेकिन यहीं पर नहीं, पूरे प्रदेश के अंदर 300 प्लस के साथ में कमल खिलेगा और भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड बहुमत के साथ में योगी जी की सरकार बनने जा रही है।
सर, आप प्रचार कर रहे हैं, जगह जगह जा रहे हैं, तो किन मुद्दों को लेकर जा रहे हैं और किस मुद्दे के आधार पर आप कमल खिलाने का दावा कर रहे हैं?
देखिए, मुद्दा तो सबसे पहले अगर कुछ है तो वह है सुशासन का, और सुशासन जो भारतीय जनता पार्टी ने दिया है, आप तो शायद दिल्ली से कहाँ से हैं मुझे पता नहीं है आपके बारे में, लेकिन हमारे क्षेत्र में घूम के देखिए कि जिस तरह से गुंडा राज था, जिस तरह से भ्रष्टाचार था, 2017 से पहले जिस तरह से समाजवादी की गवर्नमेंट थी, बसपा की गवर्नमेंट थी, किस प्रकार से लूट हुई, किस तरह से ड्रामा हुआ, सिर्फ यहाँ के नेताओं ने अपनी जेबें भरने का काम किया, धरातल पे विकास करने का कार्य कुछ नहीं किया गया, बहन बेटियों की आबरू सुरक्षित नहीं थी, और यहाँ तक कि हमारे जो ढोर थे, डंगर थे, जानवर थे, वो आते थे, कट्टा लगाते थे और साथ में कहते थे उठा के अंदर गाड़ी के अंदर डाल।
हाँ हाँ
ये आलम था। आज चारों तरफ राम राज्य स्थापित है। आप देख रहे हैं देश की तरह से, देश में जिस तरह से माननीय मोदी जी काम कर रहे हैं, जिस प्रकार से प्रदेश के अंदर योगी जी काम कर रहे हैं, वो छिपा हुआ नहीं है। आज आप देख रहे हैं कि बुलडोजर का नाम आता है तो पहले गुंडों की तस्वीर सामने आ जाती है निगाहों में। तो आज ये सुशासन देने का काम जो किया है वो भारतीय जनता पार्टी ने दिया है, मोदी जी ने दिया है और योगी जी ने दिया है।
मैं इधर आता हूं सर। समाजवादी पार्टी किस दम पर सरकार बनाने का दम भर रही है? वो कह रहे हैं कि सुशासन, विकास किया, गुंडागर्दी खत्म की, क्योंकि समाजवादी पार्टी का नाम आते ही तो गुंडागर्दी की बात आती है ना।
समाजवादी पार्टी सबकी बात करती है।
हाँ।
समाजवादी पार्टी जो है वो सबकी बात करती है। और अब की बार मैं कह रहा हूं कि 350 से ऊपर समाजवादी सरकार बनाएगी।
हाँ।
और अब की बार अखिलेश आ रहे हैं, 10 मार्च को अखिलेश आ रहे हैं।
हाँ। हाँ।
और ये बता देंगे हम आपको
हाँ भैया, भैया शांति बनाए रखे प्लीज। हाँ हाँ बोले, ये कोई बात नहीं, आप रखिए, आपकी आवाज से।
ये हम बतला देंगे आने वाले 14 तारीख में यहाँ से माननीय कमाल अख्तर जी विधायक बनेंगे।
हाँ हाँ हाँ। 17 में क्यों चले गए सर?
17 में जनता ने जो भी किया वो ठीक किया है, मगर जनता जो है बदलाव चाहती है, जनता बदलाव चाहती है।
हाँ। हाँ। हाँ।
इन्होंने कहा जनता ने जो किया है ठीक किया है।
हाँ हाँ
नहीं, जनता ठीक करती है, जनता जो ठीक करती है, जनता जो करती है वो ठीक करती है, जनता जो करती है वो ठीक करती है।
हाँ हाँ। नहीं, तो मैं अब ठीक है, वो कह रहे हैं कि सुशासन, लेकिन गुंडागर्दी खत्म की, सुविधाएं दी, आप किस आधार पर सरकार बनाने के हैं?
मगर जनता हम जो है हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष जी akhilesh yadav जी ने 300 यूनिट बिजली देने का काम, फ्री देने का काम करने का काम की वादा किया है, पेंशन देने का काम किया, देने का वादा करने का काम किया है।
हाँ हाँ हाँ।
कहा?
चलिए मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ।
पहले इन्होंने 300 यूनिट, मैं यहाँ खड़े सभी भाइयों से पूछ रहा हूँ, हर जाति का व्यक्ति यहाँ खड़ा हुआ है, हर धर्म व्यक्ति को, हर धर्म को मानने वाले लोग खड़े हैं, हर पार्टी के व्यक्ति यहाँ खड़े हैं।
हाँ हाँ
ये 300 बिजली यूनिट जरूर फ्री देंगे, लेकिन अगर बिजली आएगी तब।
हाँ।
कतारों पे कपड़े सूखते थे।
चलिए मैं जवाब ले। सर आप कहाँ खड़े हैं, आपकी पार्टी किधर है?
सर देखिए, हम स्वतंत्र रूप से चुनाव लड़ रहे हैं और 403 सीटों पर चुनाव लड़ेंगे।
हाँ। हाँ।
मैं देवेंद्र नागपाल जी से एक बात पूछना चाहूँगा, जो ये कह रहे हैं कि महिलाओं की सुरक्षा की बात, क्या प्रदेश में बलात्कार का रेशियो कम हुआ?
हाँ। हाँ।
आप कह रहे हैं कि हमने जो जानवर इधर उधर भटके रहते थे, वो आप जी न्यूज़ हैं, आप इतना बड़ा चैनल है, आप जाके देखिए उन गौशालाओं में उन गायों की हालत क्या कर रखी है। और उसके बाद में आप जो वादे करते हैं, आपने वादे किए हैं कि शराब की हट्टी शहर से बाहर होगी, हाईवे से 500 मीटर अंदर होगी। क्या आप देख लीजिए, आप इसी हाईवे से आए होंगे कि आपको शराब की हट्टी नहीं मिली?
वहीं पर ही शराब की हट्टी मिलती है और एक्स्ट्रा खुली हुई मिली हुई है।
सर, एक सवाल बहुत जरूरी है, क्योंकि मैं जगह जगह गया, लेकिन बहुत से लोग कह रहे हैं हम बीजेपी को वोट तो दे देंगे, लेकिन सर गैया यानी आवारा पशु वाकई में एक फैक्टर है या आपके लिए और आपके क्षेत्र में भी आपको सामना करना पड़ेगा?
देखिए, मैं यही कह सकता हूँ, ये हमारी आस्था से जुड़ा हुआ प्रश्न है।
हाँ। हाँ।
और भारतीय जनता पार्टी जितना सम्मान गौ माता का करती है, इतनी एक धरती पर रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति को करना चाहिए।
हाँ।
ये पता नहीं किस तरह की बात करें इन्होंने, शायद
सर लोगों की फसलों को भी तो उजाड़ रही है ना सर।
नहीं, वो बात मैं मानना हूँ कि आज जो सुनिए एक मिनट जरा, जो आज आवारा पशु हैं, ये आपकी और हमारी खुद की भी जिम्मेदारी बनती है कि उनको किस तरह संभाले करें।
हाँ। हाँ। हाँ।
इससे पहले हम गौ माता को लेकर इतने चिंतित रहते थे कि ये और इन जैसी लोगों की पार्टियां हमारे गौ माता का जो है उठा के जिस तरह से हत्याएं करते थी, गला काट देते थे और आधी रात को उठा के काट पीट देते तो खा जाते थे। आज वो हमारी गौ माता, हमारी आस्था सुरक्षित है, ये बात मानने के लिए हम तैयार हैं।
सर, ये एक बड़ा इशू उठाया इन्होंने, गौ कशी होती थी आपके राज में तो इन्होंने रोक दी।
ऐसा नहीं है, गौ कशी हमारे यहाँ हुई नहीं कभी आज तक।
हाँ। हाँ, हाँ।
ये सब बेकार है, ये आरोप लगाने से कुछ नहीं होता। देख लीजिए अभी जो बताया मेरे बड़े भाई, जो भाई बड़े हैं हमारे,
इनके तो कमाल अख्तर पे आरोप है ये।
हाँ।
नहीं गलत है, ऐसा नहीं है, ये चीज़ नहीं है।
हाँ।
मैंने पहले भी आपसे बताया था कि आप देख लीजिए कि गौ माता की किस कदर बेकदरी हो रही है।
हाँ। हाँ। हाँ।
हम गौ माता को मानते हैं, हमारे यहाँ जिक्र है, मगर गौ माता की जिस कदर से इन्होंने जिम्मेदारी ली थी, आप देखिए गौशालाओं के अंदर कितना किस कदर बुरा हाल है।
बोलो गौ माता मानते हो, गौ माता मानते हो, बोलो गौ माता की जय, बोलो
गौ माता की। तो हम तो सबके साथ सबकी बात करते हैं। समाजवादी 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 हम जो है सबकी बात करते हैं।
गौ माता बोलो ना, बोलो गौ माता की जय, बोलो गौ माता की जय।
नहीं sir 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 Devendra Nagpal ji, फिर क्या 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 हिंदू मुसलमान करेंगे क्या फिर?
हैं?
नहीं, हिंदू मुसलमान के नाम पे चुनाव जीतेंगे?
नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि हमारी गौ को माता बोल रहे हैं, आज वोट लेना है, और वैसे क्या करते हैं, ये तेजाब डाल देते हैं, काट देते हैं, बच्चों को निकाल के काट पीट के खा जाते हैं लोग।
हाँ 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 हाँ। नहीं सर, ये तो गंभीर आरोप लगा रहे हैं ना कमल भैया, भैया प्लीज प्लीज। हाँ।
समाजवादी सबकी बात करती है, हिंदू मुसलमान की बात नहीं करती। समाजवादी सबको लेकर चल रही है।
चलिए मैं लोगों से बात करूंगा, लेकिन सर लग रहा है बीजेपी आएगी?
बिल्कुल 100, बिल्कुल 100% पक्का आएगी, पक्का आएंगे तो
आ जाएगी, आ जाएगी, 100%। भैया आपको क्या लग रहा है, आएगी बीजेपी जाएगी?
बीजेपी। जय अखिलेश, जय अखिलेश।
है? अखिलेश आएंगे अच्छा, मतलब यहाँ यहाँ यहाँ, क्योंकि साइकिल नहीं चलती नौगांव में आएंगे।
जी आएंगे बिल्कुल, 100% आएंगे। नौगांव भी आएंगे, पूरे प्रदेश में आएंगे।
चलिए मैं लगातार लोगों से पूछ, चाचा क्या लग रहा है इस बार
बीजेपी आएगी।
आ जाएगी चाचा? नहीं तो गांव में खुश हैं आप लोग?
हाँ, खुश।
बीजेपी आ जाएगी?
बीजेपी आ जाएगी।
नहीं तो गांव में राशन दे रही है सरकार?
हाँ,
दे रही है। हम तो खुश है भैया। तो बिजली आती है अब गांव में? ये लोग कह रहे हैं बिजली आती है।
बिजली आ रही हम तो खुश है, खूब दे रही है सरकार।
है? अच्छा, अच्छा, शाम को नहीं आती है।
रोड से जनाती हाँ,
चाचा आपको क्या लग रहा है, बीजेपी आएगी या ये कह रहे गुंडागर्दी कम की?
नहीं नहीं नहीं,
गुंडागर्दी कम हुई है बीजेपी में?
खूब कम हुई है उसमें, इसमें तो है ही ना गुंडागर्दी।
अच्छा, अब बिजली आती है आप लोगों को?
हाँ, बिजली आ रही है।
तो राशन मिल रहा है?
सही मिल रहा मिल रहा।
है? राशन मिल रहा है। मैं चलिए उधर कुछ लोग कह रहे हैं, बड़े जोश में है युवा। मैं आप पार्टी से इधर बात करिए, आपको विधायक कैसा चाहिए, MLA कैसा चाहिए यहाँ से?
देवेंद्र नागपाल जैसा।
देवेंद्र नागपाल जैसा।
और आज तो अखिलेश जी अपनी बहू को भी रोक नहीं पाए बीजेपी ज्वाइन करने से।
हाँ अच्छा,
जी अपर्णा यादव जी का आज बीजेपी में ज्वाइन होना अखिलेश के लिए बहुत बड़ी बात है ये।
हाँ नहीं,
जब उनकी बेटी और बहू खुद इधर आ रही है,
हाँ
तो हमारे आम जनता कहाँ जाएगी
जब उनको वहीं सुरक्षित नहीं लग रही, उन्होंने क्या वो बोले।
तो आपके भी तो विधायक और मंत्री भी भाग रहे हैं ना।
हमारे विधायक जी सबसे पहले देवेंद्र नागपाल जी वहां पे पहुंचेंगे, लखनऊ फूल खिला हुआ। आप पहुंच गए तो ये सोच लो।
जी? देवेंद्र नागपाल।
देवेंद्र नागपाल।
चलिए मैं लगातार लोगों से बात कर रहा हूँ। एक जनता से सवाल आया कि अपर्णा यादव छोड़ के चली गई आपको, तो आपके
अपर्णा यादव चली गई तो आप उससे पहले देख तो लीजिए क्या हुआ है।
हाँ
तमाम बीजेपी छोड़ छोड़कर समाजवादी में आ गए, बड़े बड़े कैबिनेट मिनिस्टर।
सर, आपके मंत्री और विधायक भाग गए।
आप सुनिए, सुनो एक सेकंड, शांति सुनो।
हाँ हाँ हाँ, प्लीज शांति बनाए रखें।
आज स्वामी प्रसाद मौर्य जी हमारी भारतीय जनता पार्टी छोड़ के गए।
हाँ हाँ
अभी ये कह रहे थे बहन बेटियां सुरक्षित नहीं है, वो नहीं है।
हाँ
अगर बहन बेटियां सबसे ज्यादा सुरक्षित है तो भाजपा है। वो कैसे है सुन लो।
हाँ
स्वामी प्रसाद मौर्य जी खुद तो छोड़ के चले गए समाजवादी में, लेकिन अपनी बेटी को सुरक्षित जगह छोड़ के गए बीजेपी में।
हाँ हाँ
अब देख रहे हो आप, तो बहन बेटियां यहाँ सुरक्षित है बीजेपी में, इसलिए साथ लेके नहीं गए उन्हें समाजवादी में।
हाँ हाँ ठीक है, हाँ
पता है गुंडों की सरकार है, आतंकवादियों की सरकार है, आतंकवादियों का साथ देने वालों की सरकार है, आजम खां जैसे घटिया लोगों की सरकार है।
हाँ
और जहां तक जैसे ये लोग हैं ना, ये कह रहे हैं कि आजम खां उनकी जगह मैं आया हूं तो चुनाव यही लड़ ले। और मुझे तो लगता है शायद वो आए भी ना, क्षेत्र में शायद देखे भी ना जाए।
चले मैं एक सवाल है, बीजेपी दावा करती है, योगी सरकार कह रही कि हम आए, गुंडागर्दी खत्म हुई, राशन दिया, गांव में बिजली पहुंचाई, पहले बिजली 10-12 घंटे आती थी, अब हम 18-18, 22-22 घंटे दे रहे हैं। ये बदलाव हुआ क्या? गुंडागर्दी कम हुई?
आप गांव वालों से पूछिए ना कितने घंटे बिजली आ रही है, बिजली यूनिट कितना हो गया है, बिजली यूनिट कितना हो गया है।
हाँ हाँ हाँ
एक मिनट, पहले तो आप लोग सुनना पसंद करेंगे तो मैं बताता हूँ ना, जवाब देता हूँ मैं।
हाँ, आप बोलिए ना, हमारा माइक आपकी आवाज कैच कर रहा है।
आप कह रहे हैं कि आपने राशन फ्री दिया, सिलेंडर 450 रुपए का आपने 900 रुपए पहुंचा दिया, आपने पेट्रोल के दाम बढ़ा दिए, आपने सरसों का तेल 200 रुपए लीटर पहुंचा दिया, और आप अगर यहाँ पर राशन फ्री भी दे रहे हैं तो उससे ज्यादा का तो आपने महंगाई बढ़ा दी है।
हाँ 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 सर, महंगाई एक बड़ा इशू है, इशू है महंगाई।
आप अब ये देखिए, ये राशन की बात करें, राशन महंगा, राशन तो फ्री में मिल रहा है गरीबों को।
हाँ
जिस कोरोना काल के अंदर तमाम त्राही त्राहिमाम हो रहा था, तब समाजवादी पार्टी और ये पता नहीं कौन सी पार्टी, मैं तो नाम भी पहली बार सुन रहा हूँ, ऐसी ऐसी पार्टियां।
सर, आजाद समाज पार्टी कांशीराम।
अरे सुनो एक मिनट, मैं कह रहा हूँ कि पता नहीं आप देख रहे होंगे इस चीज के लिए तमाम लोग बैठे हुए हैं, इनसे पूछो राशन किस तरह से फ्री मिल रहा है कोरोना काल के अंदर किस प्रकार।
हाँ हाँ, तो सर इसमें तो आधे आपके भी समर्थक ही है ना।
मैं कह रहा हूँ आधे नहीं, 80 + 20 का नारा दिया है, 80% से ज्यादा है, और जो इनके 20% है, 20 में भी हमारा हिस्सा है।
हाँ हाँ सर, ये जो दावे कर रहे हैं आपको लग रहा है धरातल पर दिख रहे हैं?
ये ये जो बात कर रहे हैं अभी कि 80 + 20 का नारा दिया है, हमारा जो मामला है हम सबका साथ लेकर चल रहे हैं और ये आने वाले वक्त आपको मालूम हो जाएगा, आपके चैनल से माध्यम से मालूम हो जाएगा कि आने वाले 10 मार्च में अखिलेश जी आएंगे।
हाँ हाँ। मेरा एक सवाल है, आप कह रहे हैं कि आपके क्षेत्र में यहाँ काम हुआ, नौगांव में आपकी सरकार ने काम कराया, तो क्यों टिकट बदल दी फिर देवेंद्र नागपाल को क्यों दे दी पार्टी ने टिकट?
देखिए, ये जो पार्टी है ये सामूहिक फैसला होता है पूरी कैबिनेट का, पार्लियामेंट बोर्ड का, प्रदेश से नाम जाता है।
हाँ हाँ हाँ
जनता की जिसको इच्छा होती है उसके लिए होता है।
हाँ।
इनकी तरह नहीं है कि साहब फला को टिकट देना, अभी तय करा फिर काटा, अभी तय करा फिर काटा। ये पूरे ढंग से पूरी चर्चा होती है, क्षेत्र में सर्वे किया जाता है। करने के उपरांत जो व्यक्ति जो उनको सही लगता है कि पार्टी का कार्यकर्ता अच्छे से जीत के आ सकता है और अच्छे से सेवा कर सकता है उसके लिए। और हमारी जो संगीता जी है वो अच्छी प्रत्याशी थी और उन्हें अच्छी उम्मीदवार थी हमारे यहाँ पर, लेकिन हो सकता है वो उनसे ज़्यादा अच्छा मुझे सोचा हो इसलिए उन्होंने भेजा हो। हमारे पार्टी में कोई कमी नहीं है।
एक विधायक के तौर पर आपको जरूरत क्या कि इन क्षेत्रों में काम होना चाहिए?
देखिए,
हाँ, मैं पार्टी से इतर बात कर रहा हूँ। हाँ
देवेंद्र नागपाल जी एक ऐसे एक नेता हैं जिन्होंने अपने विकास के कार्य में बहुत कुछ कर दिया है।
हाँ
इनकी मिसेज जो है अंशु चेयरमैन गजरौला की वो 3 बार अवार्ड ले चुकी हैं।
हाँ
आज किसी को अगर विकास की संज्ञा देखनी हो वो केवल गजरौला जब में जाके देखे।
हाँ। भैया आपसे मैं जाना, आप युवा हैं, आपको क्या लगता है कि नौगांव के क्षेत्र के अंदर ये काम होने की जरूरत है, या शिक्षा के लिए यूनिवर्सिटीज होनी चाहिए, स्वास्थ्य के लिए यहाँ पर अस्पताल बनने चाहिए, या सड़कें खराब है? एक विधायक को, एक एमएलए को क्या करना चाहिए?
काम तो जब से भाजपा सरकार आई है कोई बचा ही नहीं है, सारे काम हो गए हैं।
अच्छा,
क्योंकि जब सपा सरकार थी, ये अभी बात कर रहे थे 300 यूनिट बिजली फ्री देने की, तो इस गांव में पूछ लो 300 रुपए जब ट्रांसफार्मर हो जाता, चंदा इकट्ठा होता था ट्रांसफार्मर लेने के लिए, और एक ये बात करते हैं बिजली फ्री देने की।
हाँ हाँ हाँ। चलिए मैं एक सवाल पूछूंगा, मैं लगातार भैया आपसे जान रहा हूँ, पार्टी से तर विधायक को क्या करना चाहिए नौगांव के डेवलपमेंट के लिए?
विधायक को सबसे पहले शिक्षा का मुद्दा उठाना चाहिए। जो बच्चे हैं, जो उनको बच्चे पढ़ना चाहते हैं, उनको फ्री शिक्षा दे करके उनको समानता का मतलब समान अधिकार दे करके बच्चों को पढ़ाना चाहिए। और
यानी आप चाहते हैं कि एक एमएलए को शिक्षा के स्तर पर ध्यान देना चाहिए एक विधायक के तौर पर? एक विधायक के।
हाँ जी, विधायक तो हमारे दिल में तो देवेंद्र नागपाल ही है, विकास पुरुष है ये। साथ में ये निर्दलीय भी जीते हैं विकास पुरुष के नाते। साथ ही साथ मैं एक प्रश्न अपने समाजवादी के प्रवक्ता से पूछना चाहता हूँ कि वो आतंकवादियों को किस श्रेणी में रखते हैं, पहले इनसे ही पूछ लीजिएगा, आतंकवादियों को किस श्रेणी में रखते हैं ये।
हाँ हाँ हाँ।
2012 की जब इन्होंने अपना चुनाव स्टार्ट किया था तो हमारे समाजवादी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने कहा था रामपुर में जो सीआरपीएफ पर हमला हुआ था कि उनको हम छोड़ देंगे। सरकार बनी उसके बाद उन्होंने उसका वापस भी लिया।
चले मैं ये सवाल लूंगा भैया, आपका कोई सवाल कि देखिए नौगांव में ये डेवलपमेंट होना चाहिए?
विकास का दूसरा नाम ही देवेंद्र नागपाल है। अगर विकास देखना है तो गजरौला नगर पालिका में जाके देखिए, इनकी पत्नी है वहां पे चेयरमैन, और विकास देखना है 3 बार का अवार्ड उन्हें मिल चुका है, अवार्ड मुख्यमंत्री जी ने दे दिया है, प्रधानमंत्री जी ने दे दिया है, 3 बार का अवार्ड ले लिया है। दूसरी बात, इनके प्रत्याशी जो थे, जिन्हें बता रहे राष्ट्रीय स्तर के नेता, जब देवेंद्र नागपाल जी का टिकट हुआ तो वो यहाँ से भाग गए और हसनपुर का प्रत्याशी यहाँ लाके खड़ा कर दिया। वो भी ये सोच रहा कि मेरा टिकट कट जाए, कोई और भेज दे, ये स्थिति है।
चले मैं एक सवाल आया सर, एक नौगांव, ठीक है, देखिए राजनीति हुई, आरोप वार पलटवार हो रहे हैं, लेकिन आपको लगता है कि नौगांव के डेवलपमेंट के लिए किन क्षेत्रों पर काम करने की जरूरत है? ठीक है, जनता मान लीजिए आपको चुन दे तो आपकी क्या प्राथमिकता रहेंगी एक MLA के तौर पे?
देखिए, मैं सबसे पहले इससे पहले एक क्वेश्चन इनका पूरा करता हूँ भाई का।
हाँ हाँ हाँ
<clears throat> क्या नाम आपका? ये फजूल हक साहब से पूछो कि कमाल अख्तर की फैमिली, चाहे उसकी बीबी रही हो, चाहे उसकी माताजी रही हो या और कोई रहा हो, नगर पालिका अध्यक्ष रही हैं, कितने साल नहीं है पहले पूछो इनसे।
हाँ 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 सर बता दीजिए।
15 साल नहीं है।
15 साल।
15 साल में कोई एक अवार्ड प्रदेश के अंदर तो छोड़ो, जिले के अंदर मिला हो तो बता दें। हैं, मंत्री रहे, कैबिनेट मंत्री रहे, राज्यसभा रहे, विधायक रहे हैं, और मेरी धर्मपत्नी अभी बने हुए 4 साल हुए हैं।
हाँ हाँ
पहले साल में uttar pradesh में प्रथम, दूसरे बार में फिर uttar pradesh में प्रथम, तीसरे बार में पूरे प्रधानमंत्री जी के द्वारा से नॉर्थ इंडिया के अंदर प्रथम, और इस बार राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है।
हाँ
ये कार्य करने की शैली है। हम जो हमारी कथनी और करने में कोई फर्क नहीं है। इनके यहाँ पर कौन सा ऐसी शख्सियत है?
सर जवाब दे पाएंगे इनके?
एक मैं एक बात पूरी हो जाए, इनके यहाँ ऐसी कौन सी शख्सियत नहीं थी?
मैं हाँ
5 साल वहां से विधायक रह गए, सांसद रह गए, इतनी बार वो अपना वो नगर पालिका अध्यक्ष रह गए, कोई एक उपलब्धि तो बताए अपने क्षेत्र की है।
हाँ सर।
समाजवादी पार्टी जो है विकास के नाम से ही जानी जाती है। आप पूरा पूछ लीजिए, समाजवादी तो विकास के नाम से जानी, समाजवादी पार्टी ने सबसे विकास के नाम से जानी जाती है।
सही कह रहे हैं, विनाश के नाम से।
किस कदर हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने किस कदर विकास कराया है, सबको साथ लेकर विकास कराया है, फ्लाईओवर बनाने का काम किया, समझे, आज नेशनल बनाने का काम किया, सारा काम किया।
लेकिन सर देखिए आप पर आरोप।
अब आती है बात, मौलाना जावेद आब्दी साहब तो विधायक भी नहीं रहे थे और विधायक ना होने के बावजूद देखिए कितना काम कराया नौगांव विधानसभा के अंदर।
हाँ हाँ हाँ
देखिए आप पूरा देखिए, आप देखिए, देख लीजिए कितना काम कराया, समझे, आप देखिए कितना काम कराया। और
भैया शांति बना। सर एक सवाल है, क्योंकि बीजेपी आरोप लगाती है समाजवादी पार्टी का नारा खाली प्लॉट हमारा।
नहीं, समाजवादी पार्टी तो पिछली बार ये सबका साथ सबका विकास के नारा लेकर सरकार लाए थे, ये उसमें फ्लॉप हुए हैं।
हाँ
और अब की बार जो है हम खुद मतलब सबका साथ सबका विकास लेकर अपना हमारा खुद का नारा है ये।
हाँ।